The polynomial fx equal to x2 power 4 minus 2x cube plus 3x square minus ax plus b when divided by x minus 1 and x plus 1 leaves the remainder 5 and 19 respectively. Then find the value of a and b and hence find the remainder when fx is divided by x minus 2. अगर x minus 1 से इस पूरे fx को divide करेंगे 3 meeting 5 बचता है और एक्स प्लस 1 से इस पूरे fx को divide करेंगे 3 meeting 90 बचता है तो इसके निसाब से a and b के value को find किजिए A और B के value को find करने के पास जो मारा Fx का value हो जाएगा न उसको एगर X-2 से divide करेंगे त्रिमेंडर कितना बचेगा वो बताईए तो मैं आप लिखते हैं कि Fx जो दिया हुआ है हमारे पास में वो है X2 power 4 minus 2x cube plus 3x square minus Ax plus B अब बोला जा रहा है कि X-1 जो है इसको divide कर रहा है Fx को त्रिमेंडर 5 फूट रहा है इसका मतलब हम बोलेंगे X-1 equal to 0 करेंगे तो X equal to 1 होगा that means अगर हमारा F1 हो जाएगा त्रिमेंडर हमारा कितना है तो 5 है अब हम क्या करेंगे न जहांगे X है वो हमारा 1 को फूट करेंगे तो 1 to e power 4 minus 2 into 1 to e power 3 plus 3 into 1 to e power 2 minus a to 1 plus b equal to 5 इसको solve करते है 1 को 4 बार मेंटप्राय करेंगे तो 1 होगा minus यह 1 को तो 1 होगा 2 1 जा 2 हो जाएगा और यह plus हमारा 3 हो जाएगा यह minus a हो जाएगा plus b equal to 5 अब नहीं दिखते हैं न 3 plus 1 4 minus 2 2 उस 2 को उदर भी जाएगे थो मानस 2 हो जाएगा मतलब कि अगर b equal to करेंगे न तो b equal to हमारा 5 और फिर यह 2 धर जाएगा तो minus 2 और यह हमारा minus मyeनन तो हमारा हो जाएगा plus a इसका मतलब कि b equal to हो जाएगा 3 plus a यह हमारा 1 हो गिया अब next बोलो जा रहा है ना कि अगर x plus 1 से f x सो डिवाड़ करेंगे तो हमारा remainder जो है वो 19 होगा तो x plus 1 सो डिवाड़ कर रहा है ना तो x plus 1 इकोल टो 0 करेंगे ना तो x इकोल टो मानस 1 होगा तो अब लिखेंगे हम यहाँ पर कि f minus 1 इकोल टो हो जाएगा हमारा 19 अब जहाँ जहाँ पर x है ना वहाँ मानस 1 पूट करना तो हो जाएगा minus 1 to power 4 minus 2 into minus 1 का cube plus 3 into minus 1 का square a minus a into minus 1 plus b equal to हो जाएगा हमारा 19 इसको solve परेंगे तो solve करने बाद आजाएगा यह 4 हो जाएगा एक बार हो जाएगा हमारा 1 यह हमारा minus minus plus हो जाएगा minus 1 को 3 बार करेंगे multiply तो minus 1 होगा तो plus 2 और यह हमारा हो जाएगा plus 3 और minus minus plus a plus b equal to 19 हमारे पास में जी question मनेगा ना वो a plus b equal to 19 और यह हमारा 3, 4, 5, 1, 6 से कोई दर भी देंगे मानस मो जाएगा हम लिखेंगे a plus b equal to 13 अब जो बी का value है उसको यह put कर देंगे तो बच्चा हमारा 5 इसका मतलब कि a का value हमारा 5 हो गया अब इसी a के value को ना put कर देंगे हमारा 1 में तो यह लिखेंगे putting the value of a in equation 1 we get 1 में क्या था ना b equal to 3 plus a, b equal to 3 plus a, तो b equal to 3 plus a का value हमारा 5 यानि b का value हमारा हो गया 8 इसके इसाब से हमारे पास जो fx निकलेगा ना, fx क्या हो जाएगा तो x to b power 4 minus 2x cube plus 3x square minus a x था, तो a का value 5 है ना तो हो जाएगा 5x और plus b है, तो plus b का जगा पर 80 एक पास बनी है अब question बोर रहा है ना कि अगर x minus 2 xx को डिभाड करेगा 3 मेंटर क्या होगा तो x minus 2 डिभाड कर रहा है ना, x minus 2 equal to 0 करेंगे ना, तो x equal to 2 हो जाएगा यानि कि जहाँ-जहाँ x x है वहाँ पर 2 को पूट करना है, तो यहाँ पर लिखेंगे if fx is divided by x minus 2 then remainder lives f2 therefore f2 equals, अब जहाँ-जहाँ पर x है वहाँ 2 पूट करेंगे तो 2 2 power 4 minus 2 into 2 का cube plus 3 into 2 का square minus 5 into 2 plus 8 solve कीजिए 2 को चार बार, तो 2 to 4, 4 to 8, 8 to 16 minus 2 को फिर यहाँ पर हो जागा 16 plus यहाँ पर हमारा होज़ा 2 to 4, 4 to 3, 12 minus हो जागा 10, plus हो जागा 8 यह cancel हो गया न, यह 12 और 8 कितना हो गया, 20 और minus 10, यह remainder हमारा 10 बचाँ हम लिखएगे, हम लिखेंगे, हम लिखेंगे, हैंस, the value of a is 5 and b is 8 and if x minus 2 is divided to fx then remainder leaves 10 यह मार हो गया answer